आदना और समाधान चैनल देख रहे सभी भक्त जनों को जैमाता की आज मैं भक्त जनों आपके लिए माता काली और बाबा सवल सिंग बौरी जी का एक शावर मंतर आपको बताने जा रहा हूं जह जो शावर मंतर है जो भी सादक जो भी भक्त इसका जाब करेगा तो माता काली कलकते से और बाबा सवल सिंग बौरी जी मुर्थल धाम से चड़ाई करेंगे और चड़ाई करने के वाद जो भी इल्म से इनको जाद करेगा तो माता काली और बाबा सवल सिंग बौरी जी के ये शक्ति इस शावर मंतर के शक्ति जो भी आपका कोई शत्रू है उसका विनास करेंगे अपनी शक्ति के दौरा और आपके उपर कितना भी कोई बुरा इल् लगा हुआ है आपकी गदी के उपर कोई बुरा इल्म लगा हुआ है जा फिर आपके स्रीर को बांद रखा है आपका कारोवार बांद रखा है तो माता काली और बाबा सवल सिंग बौरी जी का जह शावर मंतर आपकी पूर्न रूप से रक्षा करेगा जो भी सर्दा के अन अगर आप उसी विदी के अनुसार इनका भोग परशाद इनका लुफा देंगे तो माता काली और बाबा सावल सिंग बावरी आपकी पूर्न रूप से रक्षा करेंगे केवल एक माला के मंतर जाप से ही यह मंतर चलेगा और इसका जाप आप नित्त है जब भी आप बाबा सावल सिंग बावरी और माता काली जी की जोत लगाते हैं तब आप गद्दी के उपर अपने घर में इसका जाप कर सकते हैं और जो इसका भोग परशाद है वह तामसी जो भी वक्त जन इसका जाप करना चाहते हैं तो मैं आपको इसका भोग परशाद बताने जा रहा हूं बाबा सावल सिंग पाउडी और माता काली जी का ये भोग परशाद आप नोट कर लें जो भोग परशाद है देसी घी का हलबा, चार बुंदी वाले लड़ू, दास बतासे, दास लौंग, दास छोटी इलाइची, दो मीठे पान, और एक देसी शराव की वोतल आपने वक्त जनों ये भोग परशाद कैसे देना है, आपने पहले बाबा सावल सिंग बौरी और माता काली जी के चराग लगाने के बाद, गदी के ऊपर जा अपने घर में जलका कमंडल अपने पास रखने के बाद, उपलो की अंगियारी बनानी है आपने और उपलो की अ दो हिस्सों में इसको बाद लेना है, दो हिस्सों में आपने डवाइड कर लेना है, इसकी दो पतलें आपने त्यार करनी है, दोनों भागों में आपने देशी घी का हालबा बाद लेना है, और जो चार लड़ू है, दो दो लड़ू उसके उपर रख लेने हैं, और पांच पाच पाच बता से रख लेने है पाच-पाच लॉंह रख लेने है और 5-5 छोटी एलाइची और 1-1 मिठा पान और जो शराब है जो देसी शराब की धार देनी है आप जोनों का नाम लेकर वह है धार आप दे सकते हैं देसी आपकी एक बोतल से ही आप माता काली और बाबा सावल सिंग बोरी जी की धार दे सकते हैं जे भोग परशाद लगाने के वाद भक्त जनू जो मैं आपको ये मंतर पताऊँगा इसकी एक माला का आपने जाप करना है और एक माला का जाप करने के वाद जे भोग परशाद देने के बाद जो भी आपके घर में समस्या है जा आपके स्रीर को किसी बुरी आत्मा ने बांद रखा है तो जह सारा भोग परशाद जाप करने के बाद आपने अपने उपर से सात वार वारना है और आपने पूरे घर का एक चक्कर लगाने के बाद इसको आप कहीं वहर खुले मिदान में दे सकते हो जा वहती नदी के कनारे भी आप इस भूख प्रशाद को दे सकते हो जे विदी अपनाने से बाबा सवल सिंग बौरी और माता काली आपकी पूर्ण रूप से रक्षा करेंगे माता राणी के भक्त जनों आब आप माता काली और बाबा सवल सिंग बौरी जी के इस शावर मंतर को नोट करें मुर्थल धाम से जागे सवल सिंग कलकते सेमा काली माता नेहत खंटा पकड़ा बौरी रफल दुनाली भगतों के दोनों वने हैं रक्षक दुष्टों के लिए काल शत्रू और शेताने इलम पर करते दोनों वार मेरी भगती गुरू की शक्ती देखा माता काली बाबा सवल सि बौरी आपके इलम का तमाश्या तो हां माता रानी के भगत चनों अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और शेर जरूर करें और चैनल को सबस्क्राइव करें और आप हमें दौाओं में हमेसा जाद रखें फिर मिलेंगे एक नई विदी एक नई साधना के स तब तक जाए माता काली जाए बाबा भैर बनात